मोदी सरकार दावा कर रही है कि पिछले आठ साल में पूर्वोत्तर के सीमाई विवाद समाप्त हो गए हैं। अब वहाँ शांति है। लेकिन सरकार के दावों के उलट दो राज्यों के बीच होने वाले विवादों के चलते कई बेकसूरों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ रहा है। अब असम और मेघालय सीमा पर हुए एक छोटे से विवाद में छह लोगों की जान चली गई।
Assam और मेघालय के बीच चल रहे सीमा विवाद के चलते छह लोगों की जान चली गई। जहां ये घटना घटी, वो स्थान मेघालय के अंदर का बताया जा रहा है। मंगलवार की सुबह जंगल से लकड़ी लेकर लौट रहे छोटे ट्रक को Assam-Meghalaya बॉर्डर पर Assam फॉरेस्ट गार्ड्स ने रोक लिया, जिसके बाद विवाद भड़क उठा। विवाद बढ़ने पर आसपास के गांव के लोग भी इकट्ठा हो गए। दावा किया जा रहा है कि Assam Forest Guard ने लोगों पर गोलियां चलाई, जिससे लोगों का गुस्सा और भड़क गया। इस घटना में छह लोगों की जान चली गई, जिसमें पांच ग्रामीण हैं, जबकि एक Assam Forest Guard है। घटना के बाद बॉर्डर एरिया के सात जिलों में इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया गया है। मेघालय के सीएम कॉनराड संगमा ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा कि घटना पश्चिम जंतिया हिल्स में मुकरोह में हुई है, जहां की सीमा को लेकर दोनों राज्यों में विवाद चल रहा है। यह स्थान मेघालय की सीमा के अंदर आता है। मेघालय के deputy IG Davis N R Marak ने कहा है, जो घटना हुई है वो बेहद चिंताजनक है। फिलहाल हालात नियंत्रण में हैं। इस बीच सोशल मीडिया पर भी एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें ग्रामीण और Assam Forest Guard आपस में लड़ते दिखाई दे रहे हैं। वीडियो में एक ग्रामीण कह रहा है कि फॉरेस्ट गार्ड्स ने राइफल निकाल ली है, ये लोग गोली भी चला सकते हैं और इसके थोड़ी देर बाद ग्रामीण की कही बात सच साबित हो जाती है। मेघालय के सीएम कॉनराड संगमा ने घटना की जानकारी मिलने के बाद अधिकारियों के साथ बैठक की। सीएम ने कहा है कि जिन लोगों की जान गई है उनके परिजनों को पांच पांच लाख रुपए की सहायता दी जा रही है। मेघालय पुलिस ने Assam Forest Guard के खिलाफ मामला भी दर्ज कर लिया है। db live ki report.